उत्राखंड में सायद ही ऐसा कोई दिन हुगा जब दर्दनाग सड़क दुरगटनाओं की खबरें सामने नो आती हूँ ऐसी ही एक खबर आज राज्य के उधमसिंग नगर जिले से सामने आ रिये जहां पहाड से होंडा सोरूम में बाइक सर्विसिंग कराने आये एक युवक की दर्दनाग सड़क हाथ से में मौके परिमाथ हो गई अभी तक मिली जानकारी के अनुसार मूल लूप से उत्रखंड के अलमुड जिले के दन्या निवासी रमेश कुमार पांडे रुद्रपूर के नगला इस्तित होंडा सोरूम में बाइक सर्विस कराने आये था बताया गया है कि सर्विसिंग के बाद वह नगला बाइपास के पास सड़क पार कर सामने की एक दुकान में जा रहा था इसी दोरान सामने से आ रहे एक तेज रप्तार अग्यात केंटर ने उसे भयावह टकर मार दी हास से के भयावहता का अंदाजा इसी से लगाए जा सकता है कि जहां केंटर की टकर से बाइक के परखचे उड़ गए वहीं रमेश की भी मौके परीमौत हो गई सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस विभाग की टीम ने मिर्तक के सव को कबजे में लेकर पोष्ट माटम के लिए भेज दिया पुलिस विभाग की टीम अग्यात के इंटर चालक की तलास में जुटी हुई है वहीं इस दुखत घटना से मिर्तक के परिवार पर दुखो का पहाड तूट पड़ा है वहीं बताया जा रहा है कि घटना से 25 मिनट पहले रमेश ने अपने छोटे भाई से फौन पर बात की थी उसने अपने भाई को बोला की बाई की सर्विसिंग हो चुकी है अब वह घर के लिए निकल रहा है जबकि इसी बीच सड़क पार करते समय वह हाथ से का सिकार हो गया खिलाल पुलिस सभी CCTV फूटेज को खंगाल रही है और मौके से फरार केंटर चालिक की तलास में जुटी हुई है बने रहिए पहाड से मैदान की हर खबर के लिए देभूमी दर्शन के साथ